हिरना परिवार, मामा हिरण, मम्मी हिरण और उनके दो चंचल बच्चे, छींकू और मिंटी, नदी के किनारे मस्ती से घास चर रहे थे। अचानक छींकू को नदी के किनारे कीचड़ में कुछ चमकता हुआ दिखा। वह करीब जाने लगा, लेकिन मम्मी हिरण ने उसे रोक लिया। वहां मत जा छींकू, ये दलदल है और वहां एक खतरनाक मगरमच्छ रहता है। छींकू थोड़ा निराश हुआ, लेकिन मिंटी ने उसका ध्यान दूसरी तरफ घुमा दिया। वे दोनों घास के मैदान में दौड़ने लगे। इधर छिपा हुआ मगरमच्छ उनकी मस्ती देख रहा था। उसके मुंह में पानी भर आया और उसने सोचा, अगर मैं जल्दी से नदी में कूदूं तो शायद उन्हें पकड़ सकूं। लेकिन छींकू और मिंटी इतनी तेज दौड़ रहे थे कि मगरमच्छ कूदने में हिचकिचा गया। गुस्से में उसने पूंछ पटकी, जिससे जोर की आवाज हुई। आवाज सुनकर हिरण परिवार नदी से दूर भाग गया। मगरमच्छ निराश होकर वापस पानी में चला गया। शाम ढलने पर हिरण परिवार नदी के किनारे लौटा, लेकिन इस बार वे ज्यादा दूर रहे। उन्होंने सीख लिया था कि नदी के किनारे खतरा हो सकता है, खासकर मगरमच्छ के रूप में। भले ही उन्हें उस दिन घास नहीं मिली, लेकिन उन्होंने एक जरूरी सबक सीखा, जंगल में रहने के लिए हमेशा सतर्क रहना जरूरी है।